नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम R S M S S B द्वारा 2016 में जो लाइब्रेरियन का पेपर आयोजित किया गया था उसका अध्ययन करेंगे। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, सूचना फिजिकल प्रौद्योगिकी से भी अधिक शक्तिशाली है और यह एक ऐसा आदर्श लिंक है जो कि समाज को एक साथ सूत्र में बांधे हुए है। इस कथन को निम्न में से किसने उद्धृत किया था? यह कथन है वो किसका है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, doctor S R Ranganathan, W C B Sayers, William E Halal या ई ए नील मेगनन। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन थ्री है वो राइट होगा, विलियम ई हलाल का है। सूचना फिजिकल प्रौद्योगिकी से भी अधिक शक्तिशाली है और यह एक ऐसा आदर्श लिंक है जो कि समाज को एक साथ सूत्र में बांधे हुए है। यह कथन है वो विलियम ई हलाल का है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, रंगनाथन ने बनारस में आयोजित प्रथम अखिल भारतीय शैक्षिक सम्मेलन में एक मॉडल सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम निम्न में से किस वर्ष प्रस्तुत किया था? तो किस वर्ष प्रस्तुत किया था? राइट आंसर क्या होगा? 1931, 1930, 1933 या 1937? तो ऑप्शन टू राइट होगा 1930 में। रंगनाथन द्वारा जो प्रथम अखिल भारतीय शैक्षिक सम्मेलन में एक सार्वजनिक मॉडल सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम पारित किया गया था वो सबसे पहले 1930 में पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, राजकीय हरीश चंद्र सार्वजनिक पुस्तकालय, राजकीय सुमेर सार्वजनिक मंडल पुस्तकालय, राजकीय सरस्वती मंडल पुस्तकालय और राजकीय महाराजा सार्वजनिक मंडल पुस्तकालय, ये जिस जिले में स्थित है उनके सही क्रम में उनको चुने। तो आपके जो ऑप्शन है वो नीचे दिए गए हैं, इनमें से राइट आंसर क्या होगा? तो राजकीय हरीश चंद्र सार्वजनिक पुस्तकालय जिला पुस्तकालय कहाँ पर है? तो ये झालावाड़ में है। कहाँ पर है? झालावाड़ में है। झालावाड़ है वो तीनों में दिया गया है। उसके बाद है राजकीय सुमेर सार्वजनिक मंडल पुस्तकालय, ये जोधपुर में है। कहाँ पर है? जोधपुर में। तो झालावाड़, जोधपुर और इसमें भी झालावाड़ और जोधपुर। अगला है राजकीय सरस्वती मंडल पुस्तकालय, ये उदयपुर में है। कहाँ पर है? उदयपुर में। तो ऑप्शन नंबर थ्री राइट होगा। राज, राजकीय सरस्वती मंडल पुस्तकालय उदयपुर में है और राजकीय महाराजा सार्वजनिक पुस्तकालय कहाँ पर है? तो ये जयपुर में है। ऑप्शन थ्री राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, देश की किस पंचवर्षीय योजना में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा शैक्षिक पुस्तकालयों में अपने अनुसंधान करने में व्यस्त वैज्ञानिक के समय को बचाने के लिए रिप्रोग्राफी सेवाएँ प्रदान करने का प्रावधान किया गया था? तो रिप्रोग्राफी सेवाएँ हैं वो कौन सी पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है। ऑप्शन ए पंचम पंचवर्षीय योजना, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना या छठी पंचवर्षीय योजना। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन फोर राइट होगा। छठी पंचवर्षीय योजना में रिप्रोग्राफी सेवाएँ प्रदान करने का प्रावधान किया गया था। ऑप्शन फोर राइट होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, किस आयोग ने यह सिफारिश की कि विश्वविद्यालय का लाइब्रेरियन किसी भी मामले में एक प्रोफेसर से कम नहीं है, उसे प्रोफेसर की तरह रैंक, स्केल, पद और सेवा आदि दी जानी चाहिए? ये सब है वो कौन से आयोग द्वारा सिफारिश की गई थी? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है। सेडलर आयोग 1917, हंटर आयोग अठारह सौ बयासी, माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ तिरपन या विश्वविद्यालय अनुदान आयोग उन्नीस सौ तिरपन। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी या ऑप्शन फोर है वो राइट होगा। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग उन्नीस सौ तिरपन द्वारा यह सिफारिश की गई थी कि विश्वविद्यालय का जो लाइब्रेरियन है वो किसी भी मामले में एक प्रोफेसर से कम नहीं है, उसे प्रोफेसर की तरह ही रैंक, स्केल, पद और सेवा प्रदान की जानी चाहिए। ऑप्शन फोर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, आईएनबी का अभिप्राय है। आईएनबी का क्या अभिप्राय है? Indian Nigerian biblio biography, Indian national biography, Indian national bibliography या इंडियन नॉर्थन बिब्लियोग्राफी। तो राइट आंसर क्या होगा? INB Indian national bibliography, option C, option three right होगा, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी। इसका प्रकाशन है वो उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था। आईएनबी का प्रकाशन उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था। इसका जो प्रारंभ में जो इसकी प्रकाशन की अवधि थी उन्नीस सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ तिरसठ तक इसके प्रकाशन की अवधि थी वो थी त्रैमासिक। उसके बाद से ये मासिक प्रकाशन किया जाता है। इसका आईएनबी का जो मासिक प्रकाशन है उन्नीस सौ तिरसठ के बाद से किया जाता है और ये चौदह भारतीय भाषाओं में प्रकाशन किया जाता है इसका। कितनी? तो चौदह भारतीय भाषाओं में आईएनबी का जो प्रकाशन है वो किया जाता है। आईएनबी का जो कंप्यूटराइज्ड एडिशन है वो जून 2000 से प्रारंभ हुआ था। कब से? तो इसका जो कंप्यूटराइज्ड एडिशन है वो जून 2000 से प्रारंभ हुआ था।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, 1900 में बगीचा पुस्तकालय यानी कि गार्डन लाइब्रेरी जो जयपुर में स्थित है किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, मिर्जा राजा राम सिंह, राय बहादुर ईशान, सवाई जय सिंह या सवाई प्रताप सिंह। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा, राय बहादुर ईशान द्वारा जयपुर में गार्डन लाइब्रेरी या बगीचा पुस्तकालय की स्थापना 1900 में की गई थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, उस लाइब्रेरियन का नाम बताइए जो निःशुल्क रूप से पुस्तकों को एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे तक दस्ती पुस्तक सेवा प्रदान करने के लिए प्रसिद्ध थे और इस कार्य के पुस्तकों का इंतजाम अपने निजी संसाधनों से हासिल करते थे। तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, सर मिर्जा इस्माइल, राय बहादुर ईशान, मास्टर मोतीलाल संघवी या अजीत सिंह। तो राइट आंसर होगा कौन सा होगा? Option C master Motilal Sanghvi अपने निजी संसाधनों से पुस्तकों का निःशुल्क एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे तक दस्ती पुस्तक सेवा प्रदान करते थे। कौन? मास्टर मोतीलाल संघवी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, पुस्तकालय विज्ञान के पांचवें पंचसूत्र के अनुसार पुस्तकालय एक वर्धनशील खाली स्थान है। पुस्तकालय एक क्या है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, ऑर्गेनिज्म जीव, ऑर्गेनाइजेशन संगठन, इंस्टीट्यूशन संस्था या सेंटर केंद्र। तो क्या है? ऑप्शन ए राइट होगा, organism. Library is a organism, पुस्तकालय एक वर्धनशील जीव है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, भारतीय पुस्तकालय संघ आईएलए द्वारा जारी आईएलए बुलेटिन जिसका प्रकाशन journal of Indian library association के रूप में किया जाता है की आवृत्ति क्या है? उसके जो प्रकाशन की आवृत्ति है वो क्या है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, द्विमासिक, त्रैमासिक, मासिक या वार्षिक। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी त्रैमासिक। क्या है? आईएलए द्वारा जो आईएलए बुलेटिन प्रकाशित की जाती है उसकी जो अवधि है वो त्रैमासिक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्रंथाना एक आधिकारिक सरकारी प्रकाशन है, किसका है? ग्रंथाना है वो एक आधिकारिक सरकारी प्रकाशन किस संस्था का है? तो राष्ट्रीय पुस्तकालय mission, national institute of science communication and information resources NISCAIR New Delhi का। ऑप्शन थ्री है राष्ट्रीय ज्ञान आयोग नई दिल्ली का या राजा राम मोहन राय पुस्तकालय प्रतिष्ठान कोलकाता का। तो किसका है? तो ऑप्शन फोर होगा आर आर एल एफ यानी कि राजा राम मोहन राय पुस्तकालय प्रतिष्ठान कोलकाता का ग्रंथाना एक आधिकारिक सरकारी प्रकाशन है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, राजस्थान सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम विधेयक राजस्थान सरकार द्वारा किस वर्ष पारित किया गया था? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, ऑप्शन ए 2000, ऑप्शन बी 2003, ऑप्शन सी 2006 या ऑप्शन डी 2012। तो राजस्थान में सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम ऑप्शन सी राइट होगा, 2006 में पारित किया गया था। कब किया गया था? 2006 में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, पुस्तकालय उपकर किससे संबंधित है? पुस्तकालय उपकर है वो किससे संबंधित है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, सार्वजनिक पुस्तकालय, शैक्षिक पुस्तकालय, विशेष पुस्तकालय या ई लाइब्रेरी। तो किससे संबंधित है? ऑप्शन ए राइट होगा, सार्वजनिक पुस्तकालय से। पुस्तकालय उपकर है वो सार्वजनिक पुस्तकालयों की आय का स्रोत है, इसलिए सार्वजनिक पुस्तकालयों से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, पुस्तकालय समिति निम्न में से किसका अंग है? पुस्तकालय समिति है वो इनमें से किसका अंग है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, पुस्तकालय मानव संसाधन, पुस्तकालय वित्त, पुस्तकालय कार्मिक या पुस्तकालय शासन यानी कि लाइब्रेरी गवर्नेंस का। तो किसका है? ऑप्शन डी राइट होगा, पुस्तकालय शासन या लाइब्रेरी गवर्नेंस का पुस्तकालय समिति है वो अंग है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, वर्तमान में राजस्थान में कुल कितने राजकीय सार्वजनिक मंडल पुस्तकालय है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, सेवन, सिक्स, एट या फाइव। तो राजस्थान में मंडल कितने हैं? सात है। तो मंडल पुस्तकालय भी कितने होंगे? सात होंगे। ऑप्शन ए राइट होगा, राजस्थान में सात मंडल पुस्तकालय है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह, वर्तमान में राजस्थान के राजकीय सार्वजनिक पुस्तकालय किस विभाग के अधीन संचालित है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, समाज कल्याण विभाग, उच्च शिक्षा विभाग, भाषा एवं पुस्तकालय विभाग या माध्यमिक शिक्षा विभाग। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा, भाषा एवं पुस्तकालय विभाग के अधीन वर्तमान में जो राजस्थान के राजकीय सार्वजनिक पुस्तकालय है वो संचालित है। किसके? तो भाषा एवं पुस्तकालय विभाग के अधीन। ऑप्शन थ्री राइट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, सन उन्नीस सौ बहत्तर में यूनेस्को द्वारा मानविकी और सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में कंप्यूटरीकृत सूचना पुनः प्राप्ति योजना के परीक्षण बाबत निम्न में से कौन सा परीक्षण किया गया था? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, पुस्तकालय और सूचना पुनः प्राप्ति प्रणाली सामाजिक और मानव विज्ञान के लिए। ऑप्शन टू है सामाजिक और मानव विज्ञान के लिए डेटा रिट्रीवल प्रणाली। ऑप्शन थ्री सामाजिक और मानव विज्ञान के लिए प्रलेखन पुनः प्राप्ति प्रणाली या ऑप्शन फोर सामाजिक और मानव विज्ञान के लिए सूचना पुनः प्राप्ति प्रणाली। तो राइट आंसर क्या होगा? Option two, option B right होगा।
सामाजिक और मानव विज्ञान के लिए डेटा रिट्रीवल प्रणाली उन्नीस सौ बहत्तर में यूनेस्को द्वारा परीक्षण बाबत परीक्षण किया गया था। डी ए आर ई के अंतर्गत सामाजिक और मानव विज्ञान के लिए डेटा रिट्रीवल प्रणाली के अंतर्गत ऑप्शन टू राइट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह, यूनेस्को द्वारा सार्वजनिक पुस्तकालय घोषणा पत्र अंतिम बार किस वर्ष संशोधित किया गया था? यूनेस्को का जो सार्वजनिक पुस्तकालय घोषणा पत्र है उसे अंतिम बार किस वर्ष संशोधित किया गया था? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, ऑप्शन ए उन्नीस सौ अठहत्तर, दो हज़ार छः, दो हज़ार नौ या उन्नीस सौ चौरानवे। तो पहला सार्वजनिक पुस्तकालय घोषणा पत्र उन्नीस सौ उनचास में जारी किया गया था, जबकि इसमें जो अंतिम बार संशोधन है वो ऑप्शन फोर राइट होगा, उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। कब? तो उन्नीस सौ चौरानवे में। अगला question, International Federation of Library Association यानी कि इफ्ला, इफ्ला की स्थापना है वो किस वर्ष हुई थी? आपके जो ऑप्शन है इस प्रकार है, 30 सितंबर 1927, 27 सितंबर 1927, 29 सितंबर 1927 या 28 सितंबर 1927। तो इफ्ला की जो स्थापना है वो ऑप्शन ए राइट होगा, 30 सितंबर 1927 को इफ्ला की स्थापना की गई थी। कब है? तो 30 सितंबर 1927 को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, एक ऐसा कार्यविधि जिससे विभिन्न पुस्तकालयों के कार्यों को एक से अधिक कॉमन्स द्वारा साझा किया जाता है को किस नाम से जाना जाता है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, ऑप्शन ए संसाधन प्रबंधन, ऑप्शन बी संसाधन साझा, ऑप्शन सी संसाधन लेखा या ऑप्शन डी संसाधन संकट। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा, संसाधन साझा के नाम से जाना जाएगा इसे, ऑप्शन टू राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, दशमलव वर्गीकरण पद्धति का प्रथम संस्करण की आख्या से प्रकाशित हुआ है। दशमलव वर्गीकरण पद्धति का प्रथम संस्करण किसकी आख्या से प्रकाशित हुआ है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, abridged Dewey Decimal classification scheme से, option two Dewey Decimal classification scheme से, option three C D ROM Dewey Decimal classification scheme से या option four a classification and subject index for cataloguing and arranging the books and pamphlets of a library. तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी राइट होगा। दशमलव वर्गीकरण पद्धति का जो प्रथम संस्करण है वो a classification and subject index for cataloguing and arranging the books and pamphlets of a library की आख्या से प्रकाशित हुआ था, इस नाम से प्रकाशित किया गया था।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर बाईस, दशमलव वर्गीकरण पद्धति का वह कौन सा संस्करण है जिसकी आख्या में डीवी का नाम नहीं था, अपितु उसे मुख्य पृष्ठ के पीछे लिखा गया था? डीडीसी का कौन सा संस्करण था जिसमें मेलविल डेवी का नाम नहीं था, जबकि उसे मुख्य पृष्ठ के पीछे लिखा गया था? तो आपके जो ऑप्शन है इस प्रकार है, प्रथम, अठारहवां, इक्कीसवां या बाईसवां। तो कौन सा था? पहला संस्करण था जो मेलविल डेवी के नाम से प्रकाशित नहीं हुआ था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, दशमलव वर्गीकरण पद्धति के प्रथम संस्करण में कुल कितने पृष्ठ थे? तो आपके जो ऑप्शन है इस प्रकार है, पैंतालीस, छियालीस, चौवालीस या उनचास। तो डीडीसी के प्रथम संस्करण में चौवालीस पृष्ठ थे, ऑप्शन थ्री राइट होगा। और प्रथम संस्करण है वो मेलविल डेवी के नाम से प्रकाशित नहीं हुआ था, जबकि उसे मुख्य पृष्ठ के पीछे लिखा गया था। अगला क्वेश्चन है, द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति निम्न में से किससे संबंधित है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, आंशिक फेस्टेड, अन्य फेस्टेड, लगभग फेस्टेड या निर्बाध फेस्टेड। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन फोर, निर्बाध फेस्टेड। द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति है वो निर्बाध फेस्टेड या फ्रीली फेस्टेड से संबंधित है। ऑप्शन फोर है वो राइट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, शब्द लिटरेरी वारंट को किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? लिटरेरी वारंट को किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, Melvil Dewey, E Wiedemann Halme, doctor S R Ranganathan या ए नील मेघनन। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ई विद्यमान हलमे द्वारा। शब्द लिटरेरी वारंट है वो ई विद्यमान हलमे द्वारा प्रस्तुत किया गया था। इससे पहले एक प्रश्न रह गया, सॉरी। द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति में द्विबिंदु निम्न में से किसका प्रतिनिधित्व करता है? द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति में द्विबिंदु है वो किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, शून्य, ओल्ड शून्य, दो शून्य या नवीन शून्य। तो कौन सा होगा राइट आंसर? ऑप्शन डी, नवीन शून्य का। द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति में द्विबिंदु है वो नवीन शून्य का प्रतिनिधित्व करता है। लिटरेरी वारंट तो ई विद्यमान हलमे द्वारा प्रस्तुत किया गया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, कैटलॉग शब्द निम्न में से कैटलॉग शब्द निम्न में से किस ग्रीक अभिव्यक्ति के संयोजन से प्राप्त किया गया है? यानी कैटलॉग शब्द है वो ग्रीक भाषा के कौन से शब्द से मिलकर बना है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, काटा प्लस लोगोस, काटा प्लस लोग्स, केटा प्लस लोगिस या केटा लोगुस। तो किससे बना है? ऑप्शन बी राइट होगा, काटा प्लस लोग्स से। ऑप्शन बी राइट होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, कैटलॉग जब दो या अधिक पुस्तकालयों के संग्रह के प्रतिनिधित्व करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, वर्गीकृत सूची, संघ सूची, शब्दकोशीय सूची या विषय सूची। तो क्या कहा जाएगा उसे? ऑप्शन बी राइट होगा, संघ सूची। ऑप्शन बी संघ सूची कहलाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस, वर्गीकृत सूची संहिता है। वर्गीकृत सूची संहिता है, आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, ए नील मेघन द्वारा प्रतिपादित, रंगनाथन की प्रथम ग्रंथ, डीआरटीसी द्वारा प्रतिपादित या ऑप्शन फोर भारत की प्रथम वर्गीकृत सूची संहिता। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन फोर है वो राइट होगा, वर्गीकृत सूची संहिता भारत की प्रथम वर्गीकृत सूची संहिता है। ऑप्शन फोर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, रेमिफिकेशन का तात्पर्य है। रेमिफिकेशन से क्या तात्पर्य है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, पंक्ति, उपसूत्र, विषय का विभाजन एवं उपविभाजन या सामान्य एकल। तो ऑप्शन थ्री राइट होगा, रेमिफिकेशन से जो आशय है वो विषय का विभाजन एवं उपविभाजन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस, निम्न में से उस चिन्ह को चुनिए जिसका प्रयोग दोनों द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति और दशमलव वर्गीकरण पद्धति में होता है, यानी कि सीसी और डीडीसी दोनों वर्गीकरण पद्धतियों में जिस चिन्ह का प्रयोग होता है वो इनमें से कौन सा है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, अर्धविराम, डॉट चिन्ह, बराबर चिन्ह या उद्धरण चिन्ह। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी डॉट चिन्ह का प्रयोग है वो दोनों वर्गीकरण पद्धतियों, द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति और दशमलव वर्गीकरण पद्धतियों में होता है। ऑप्शन टू राइट होगा, डॉट चिन्ह। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, वर्गीकरण करने की गतिविधियां के जीरो से फोर चरणों को कहते हैं। वर्गीकरण करने की गतिविधियों के जीरो से चार के जो चरण हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, शाब्दिक धरातल, वैचारिक धरातल, आंकिक धरातल या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन टू राइट होगा, वैचारिक धरातल कहलाएंगे वे, ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन है, एब्रिज्ड दशमलव वर्गीकरण पद्धति के नवीनतम संस्करण को बताइए।
संक्षिप्त संस्करण डीडीसी का नवीनतम कौन सा है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, प्रथम संस्करण, पंद्रहवां संस्करण, तृतीय संस्करण या चतुर्थ संस्करण। तो ऑप्शन कौन सा होगा राइट? ऑप्शन बी राइट होगा, पंद्रहवां संस्करण। डीडीसी के अब तक पंद्रह संक्षिप्त संस्करण है वो प्रकाशित हो चुके हैं। जो इसका नवीन संस्करण है संक्षिप्त वो पंद्रहवां होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, दशमलव वर्गीकरण पद्धति के नवीनतम संस्करण को बताइए। दशमलव वर्गीकरण पद्धति के नवीनतम संस्करण डीडीसी का जो अंतिम संस्करण कौन सा है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, तीसरा, सातवां, तेईसवां या प्रथम। तो ऑप्शन थ्री राइट होगा, तेईसवां संस्करण। तेईसवां संस्करण डीडीसी का नवीनतम या अंतिम संस्करण है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, दशमलव वर्गीकरण पद्धति के बीसवें संस्करण की प्रमुख उपलब्धियां हैं। इसका उन्नीस सौ तिरानवे में सीडी रोम जारी किया गया इलेक्ट्रॉनिक वर्जन, जिसका नाम क्या था? डीडीसी का जो उन्नीस सौ तिरानवे में सीडी रोम में इलेक्ट्रॉनिक वर्जन जारी किया गया था उसका नाम क्या था? आपके जो ऑप्शन है वो इस, इस प्रकार है, online DV, virtual DV, electronic DV या कंप्यूटरीकृत डीवी। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा, इलेक्ट्रॉनिक डीवी नाम से प्रकाशित किया गया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, दशमलव वर्गीकरण पद्धति के इक्कीसवें संस्करण में कुल कितने खंड थे? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, पाँच, तीन, चार या दो। तो डीडीसी के इक्कीसवें संस्करण में कुल कितने खंड थे? ऑप्शन थ्री राइट होगा, चार खंड थे। कितने? चार। अगला क्वेश्चन है, दशमलव वर्गीकरण पद्धति के इक्कीसवें संस्करण के इलेक्ट्रॉनिक वर्जन का नाम निम्न में से क्या था? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस, इस प्रकार है, DV for DOS, DV for Android, DV for iOS या डीवी फॉर विंडोज। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, दशमलव वर्गीकरण पद्धति का जो इक्कीसवां इलेक्ट्रॉनिक संस्करण है उसका नाम था डीवी फॉर विंडोज, जो उन्नीस सौ छियानवे में प्रकाशित किया गया था। कब है? तो उन्नीस सौ छियानवे में प्रकाशित हुआ था ये। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, फिनिक्स अनुसूची निम्न में से किसका अंग है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, दशमलव वर्गीकरण पद्धति यानी कि डीडीसी, द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति यानी कि सीसी, ऑप्शन थ्री है सार्वभौमिक वर्गीकरण पद्धति यानी कि यूडीसी, ऑप्शन फोर है ग्रंथ सूची वर्गीकरण यानी कि बीसी। तो राइट आंसर क्या होगा?
राइट आंसर क्या होगा? फिनिक, फिनिक्स अनुसूची किसमें प्रयोग की जाती है या किसका अंग है? तो ऑप्शन ए राइट होगा, डीडीसी का दशमलव वर्गीकरण पद्धति का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचालीस, Anglo American cataloguing rules two A A C R two के मुताबिक मुख्य प्रविष्टि बनाने के दौरान प्रत्येक क्षेत्र पहले क्षेत्र के अलावा की शुरुआत तथा नया अनुच्छेद शुरू होने से पूर्व निम्न में से किस संयोजन, किस चिन्ह संयोजन का प्रयोग करते हैं? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है। ऑप्शन एक पूर्ण विराम, ऑप्शन टू पूर्ण विराम space dash space, option three dash या ऑप्शन फोर स्लैश। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा, पूर्ण विराम स्पेस डैश स्पेस का प्रयोग किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, Anglo American cataloguing rules A A C R two के मुताबिक यदि सूचना निर्धारित स्रोतों के अलावा बाहर से ली जाती है तो उनको निम्न में से किस कोष्टक में बंद किया जाता है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, मंझला कोष्टक, छोटा कोष्टक, बड़ा कोष्टक या कोण कोष्टक। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी बड़ा कोष्टक में लिखे जाएँगे। किसमें? ऑप्शन सी राइट होगा, बड़ा कोष्टक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, परिग्रहण क्रमांक का अर्थ है। परिग्रहण क्रमांक का अर्थ है, आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है। ऑप्शन वन ग्रंथ का वर्गांक यानी कि क्रमांक अंक, ऑप्शन टू प्रत्येक पुस्तकालय द्वारा प्रदत्त किए जाने वाला यूनिक संख्या, ऑप्शन थ्री ग्रंथ का ग्रंथ अंक यानी कि बुक नंबर, या ऑप्शन फोर ग्रंथ का वर्ग अंक। तो राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में ऑप्शन बी राइट होगा, प्रत्येक पुस्तकालय द्वारा प्रदत्त किए जाने वाले यूनिक संख्या है वो परिग्रहण क्रमांक कहलाती है। ऑप्शन टू राइट होगा इसमें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बयालीस, निधानी सूची का मुख्य उपयोग है। आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, सूचीकरण, वर्गीकरण, भौतिक सत्यापन या परिचालन। तो निधानी सूची का मुख्य उपयोग क्या है? ऑप्शन सी राइट होगा, भौतिक भौतिक सत्यापन में। निधानी सूची का जो मुख्य उपयोग है वो क्या है? भौतिक सत्यापन में। अगला क्वेश्चन है, परिग्रहण पंजिका की मानक आकार क्या है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, सोलह इंटू बारह, सोलह इंटू ग्यारह, सोलह इंटू चौदह या सोलह इंटू तेरह। तो राइट आंसर क्या होगा? सोलह इंटू तेरह, ऑप्शन फोर राइट होगा। परिग्रहण पंजिका की जो मानक आकार है वो सोलह इंटू तेरह है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस, पुस्तकालय सूची पत्रक विशेष रूप निर्मित दराजों में रखे जाते हैं, उनको निम्न में से क्या कहा जाता है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, चार्जिंग ट्रे, फिलिंग उपकरण, प्रदर्शन ग्रंथाधार या सूची कैबिनेट। तो क्या कहा जाएगा? ऑप्शन बी राइट होगा, फिलिंग उपकरण। पुस्तकालय सूची पत्रक विशेष रूप निर्मित दराजों ड्रायर्स में रखे जाते हैं, उनको फिलिंग उपकरण कहा जाता है। ऑप्शन टू राइट होगा। अगला क्वेश्चन, पुस्तकालय द्वारा क्रय की पुस्तकों का भुगतान निम्न में से किस प्रक्रिया के बाद किया जाता है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, परिग्रहण, वर्गीकरण, सूचीकरण या निदानी व्यवस्थापन। तो परिग्रहण होगा, ऑप्शन ए राइट होगा। पुस्तकालय में पुस्तकालय के परिग्रहण करने के पश्चात उनका जो भुगतान है वो किया जाता है परिग्रहण प्रक्रिया के बाद। अगला क्वेश्चन, तकनीकी प्रभाग द्वारा मुख्यतः दो कार्य संपादित किए जाते हैं, जिनमें वर्गीकरण तथा ऑप्शन ए सूचीकरण, परिग्रहण, अनुक्रमणीकरण या सारकरण। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए राइट होगा, सूचीकरण। तकनीकी प्रभाग द्वारा मुख्यतः दो कार्य संपादित किए जाते हैं, वर्गीकरण और सूचीकरण। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, पाठक द्वारा पुस्तक लौटाने पर उसे पुस्तक जमा कर कार्ड्स लौटा दिए जाते हैं, इस प्रक्रिया को निम्न में से कहा जाता है। तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, सूचीकरण, होल्डिंग, आगम यानी कि डिस्चार्जिंग या निर्गम यानी कि चार्जिंग। तो क्या कहलाएँगी? ऑप्शन सी राइट होगा, आगम डिस्चार्जिंग। क्या कहलाएगा? आगम या डिस्चार्जिंग। अगला क्वेश्चन, पुस्तकालय में प्रवेश पर पाठकों के निजी सामान को निम्न में से किसमें रखा जाता है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, क्लॉक कक्ष, संपत्ति काउंटर, गेट काउंटर या स्टोर रूम। किसमें रखा जाएगा? राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा, संपत्ति काउंटर में। किसमें? संपत्ति काउंटर में। ऑप्शन टू राइट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनचास, पाठकों द्वारा अलमारियों में किताबों को गलत निदानी में रख दिया जाता है, उसे पुनः उसी निदानी में रखने की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, निधानी नियतन, भौतिक सत्यापन, निधानी परिशोधन या भंडार सत्यापन। तो क्या कहलाएगा? ऑप्शन थ्री राइट होगा, निधानी परिशोधन। गलत निधानी में रखने के बाद उसे पुनः उसी निधानी में रखना निधानी परिशोधन कहलाएगा। ऑप्शन थ्री राइट होगा। अगला क्वेश्चन, पुरानी अनुपयोगी एवं शायद ही कभी इस्तेमाल नहीं की गई पुस्तकों के प्रत्याहरण की प्रक्रिया को कहा जाता है। तो क्या कहलाएगी वो? राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा, छंटनी यानी कि वीडिंग। क्या कहलाएगी? पुरानी अनुपयोगी एवं शायद ही कभी इस्तेमाल नहीं की पुस्तकों के प्रत्याहरण की जो प्रक्रिया है वो छंटनी यानी कि वीडिंग कहलाएगी।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इक्यावन, सामान्य वित्तीय लेखा एवं नियम 2005 के अनुसार प्रति हजार पुस्तकों के निर्गमन एवं परामर्श पर निम्नलिखित में किसके बराबर नुकसान है वो उचित रूप माना जाता है? सामान्य वित्तीय लेखा एवं नियम 2005 के अनुसार हजार पुस्तकों पर कितनी पुस्तकें हैं वो नुकसान है वो उचित रूप माना जाता है, कितनी पुस्तकों के बराबर? तो राइट आंसर क्या होगा? पाँच, ऑप्शन डी राइट होगा, पाँच पुस्तकों के बराबर नुकसान है वो उचित माना जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिल्दसाजी की प्रक्रिया के प्रथम चरण में खंडों के सभी भागों एवं पन्नों को सर्वप्रथम सही ढंग से सही अनुक्रम में व्यवस्थित किया जाता है, जिसे माना जाता है, उसे क्या माना जाता है? सिलाई, सुरक्षण, खिंचाई या समाकलन। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी राइट होगा, समाकलन माना जाएगा। क्या माना जाएगा? समाकलन। अगला क्वेश्चन है, पुस्तकालय में जिल्दसाजी का प्रमुख उद्देश्य पुस्तक सामग्री को प्रदान करना है। पुस्तक सामग्री को क्या प्रदान करना है? तो नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से राइट आंसर है वो कौन सा होगा? ऑप्शन डी राइट होगा, टिकाऊ और स्थायित्व प्रदान करना है। क्या है? पुस्तकालय में जिल्द सादी, जिल्द साजी है वो उद्देश्य पुस्तक सामग्री को टिकाऊ एवं स्थायित्व प्रदान करना है। अगला क्वेश्चन, परिग्रहण पंजिका में पुस्तकों की प्रविष्टि निम्न में से किसके अनुसार होती है? परिग्रहण पंजिका में पुस्तकों की जो प्रविष्टि है वो किसके अनुसार होती है? नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से राइट आंसर कौन सा होगा? तो ऑप्शन डी राइट होगा, पुस्तकालय में प्राप्त होने की तिथि। ऑप्शन डी राइट होगा, पुस्तकालय में प्राप्त होने की तिथि। अगला क्वेश्चन, किस संगठन द्वारा पत्रिकाओं की रिकॉर्ड को रखने के लिए कार्डेक्स प्रणाली विकसित की गई? किस संगठन द्वारा पत्रिकाओं का रिकॉर्ड रखने के लिए कार्डेक्स प्रणाली का विकास किया गया था? तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा भारत के रेमिंगटन रैंड कंपनी द्वारा। ऑप्शन ए राइट होगा, भारत के रेमिंगटन रैंड कंपनी द्वारा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छप्पन, कार्डेक्स एक कैबिनेट आकार उपकरण है जिसमें एक कैबिनेट में सोलह ट्रे होती हैं, जिसमें एक ट्रे में कितने अधिकतम प्रकाशन के रिकॉर्ड रखे जा सकते हैं? तो नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा, चौंसठ। कितने अधिकतम प्रकाशन के रिकॉर्ड रखे जाएँगे? तो चौंसठ।
अगला क्वेश्चन, चमड़े का उपयोग जिल्द साजी की प्रक्रिया, चमड़े का उपयोग जिल्द साजी की सामग्री के रूप में होता है, जिसे खालिस्तान सबसे मजबूत चमड़ा है। सबसे मजबूत चमड़ा कौन सा है? तो ऑप्शन डी राइट होगा, भेड़ का चर्म। कौन सा है? भेड़ का चमड़ा चमड़ा है वो सबसे मजबूत होगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी पद्धति का इस्तेमाल पुस्तकों के निर्गम एवं आगम हेतु नहीं किया जाता है? निवारक, ब्राउन, पंजिका प्रणाली, अभिलेख पद्धति। तो कौन सी का नहीं होगा? अभिलेख पद्धति का प्रयोग है वो नहीं होगा पुस्तकों के निर्गम एवं आगम के लिए। निवारक पद्धति का भी प्रयोग किया जाता है, ब्राउन पद्धति का भी और पंजिका पद्धति का। अगला क्वेश्चन, पुस्तकों के निर्गम एवं आगम हेतु डे बुक पद्धति एवं खाता बही पद्धति निम्न में से किसके प्रकार है? डमी प्रणाली के, डेट्राइट स्वचार्जिक विधि के, रजिस्टर प्रणाली के या अस्थायी पर्ची सिस्टम के। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा, रजिस्टर प्रणाली के प्रकार है। किसके हैं? ऑप्शन सी रजिस्टर प्रणाली के। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठ, इनमें से कौन सा कार्य परिचालन विभाग से संबंधित नहीं है? पाठकों का पंजीकरण, पुस्तकों का निर्गम एवं आगम, अतिदेय शुल्क वसूली या वर्गीकरण एवं सूचीकरण। तो ऑप्शन सी राइट होगा, अतिदेय शुल्क वसूली है वो परिचालन विभाग से संबंधित नहीं है, ऑप्शन सी राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पुनर्निवेशन मैकेनिज्म किस सेवा का हिस्सा है? छायांकित अनुकृतिकरण का, सामयिक अभिज्ञता सेवा का, अनुवाद सेवा का या चयनित सूचना प्रसारण सेवा का? किसका है? तो ऑप्शन डी राइट होगा, चयनित सूचना प्रसारण सेवा यानी कि एसडीआई का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन, वर्णनात्मक जानकारी पता करने के उचित स्रोत हैं। ग्रंथ संदर्भ सूची, निर्देशिका, विश्वकोश या शब्दकोश। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा, विश्वकोश। विश्वकोश है वो वर्णनात्मक जानकारी का पता करने के लिए उचित स्रोत है, ऑप्शन सी राइट होगा। अगला क्वेश्चन, शोध पत्रिका में प्रकाशित लेख हैं तृतीय स्रोतों, संदर्भ स्रोतों, माध्यमिक स्रोतों या प्राथमिक स्रोतों। ऑप्शन डी राइट होगा, प्राथमिक स्रोतों से। शोध पत्रिका में प्रकाशित लेख है वो प्राथमिक स्रोत है। कौन से? प्राथमिक स्रोत हैं।
अगला क्वेश्चन है, संदर्भ स्रोतों में वे होते हैं जो आकार में बड़े होते हैं, आसानी से घर पर पढ़ सकते हैं, विशेष जानकारी प्राप्त करने के लिए पुस्तकालय में ही इस्तेमाल किए जाते हैं या महँगे होते हैं। तो राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन सी राइट होगा। संदर्भ स्रोत वे होते हैं जिनमें विशेष जानकारी प्राप्त करने के लिए पुस्तकालय में ही इस्तेमाल किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, व्यापार ग्रंथ संदर्भ सूची है। व्यापार ग्रंथ संदर्भ सूची एक है, लेखक ग्रंथ संदर्भ सूची की सूची, विशेष ग्रंथ संदर्भ सूची की सूची, प्रकाशक द्वारा संकलित की गई प्रिंट में या बिक्री के लिए संकलित पुस्तकों की सूची या व्यापार पुस्तकालय की पुस्तकों की सूची। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा। व्यापार ग्रंथ सूची है वो प्रकाशक द्वारा संकलित की गई प्रिंट या बिक्री के लिए संकलित पुस्तकों की सूची है। अगला क्वेश्चन, कवर टू कवर अनुवाद है। कवर टू कवर अनुवाद है चयनित सूचना प्रसार सेवा, सामयिक अभिज्ञता सेवा, सेवाओं की मांग या अग्रिम सेवाएँ। तो क्या है? ऑप्शन बी राइट होगा, सामयिक अभिज्ञता सेवा। कवर टू कवर अनुवाद एक प्रकार की सी एस केस यानी कि सामयिक अभिज्ञता सेवा है। अगला क्वेश्चन, सारकरण सेवा प्रदान करती है। सारकरण सेवा कौन प्रदान करती है? लेख का सार, लेख का संपूर्ण वाग्मय विवरण, लेख का सार के साथ साथ संपूर्ण वाग्मय विवरण या पूरे ग्रंथ सूची स्रोत। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा। सारकरण सेवा है वो लेख का सार के साथ साथ संपूर्ण वाग्मय विवरण प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़सठ, भारतीय राष्ट्रीय संदर्भ ग्रंथ सूची यानी कि I N B में पहली बार प्रकाशित हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय ग्रंथ सूची है वो पहली बार किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? तो ये उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रकाशित की गई थी। उन्नीस सौ अट्ठावन में। राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ अट्ठावन होगा। इनमें उन्नीस सौ अट्ठावन नहीं दिया गया है तो उन्नीस सौ सत्तावन भी इसका राइट आंसर हो सकता है। उन्नीस सौ अट्ठावन न होने के कारण इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा? उन्नीस सौ सत्तावन। अगला क्वेश्चन है, इंडेक्स इंडियाना एक है। भारतीय भाषा सामयिक साहित्य की अनुक्रमणिका, विदेशी भाषा सामयिक साहित्य की अनुक्रमणिका, क्षेत्रीय भाषा सामयिक साहित्य की अनुक्रमणिका या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए राइट होगा। इंडेक्स इंडियाना है वो भारतीय भाषा सामयिक साहित्य की अनुक्रमणिका है। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय संदर्भ ग्रंथ सूची यानी कि आईएनबी के खंडों की कंप्यूटरीकृत पीढ़ी की शुरुआत कब से हुई थी? 2000 से, 2009 से, 2013 से या 2003 से? तो कब हुई, कब से हुई थी? ऑप्शन ए राइट होगा, 2000 से आईएनबी की खंडों की जो कंप्यूटरीकृत पीढ़ी की शुरुआत है वो हुई थी कब से? तो ऑप्शन ए राइट होगा, 2000 से। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय संदर्भ ग्रंथ सूची आईएनबी में मराठी भाषा के साहित्य के लिए किस चिन्ह का इस्तेमाल किया जाएगा? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, M A, M, M A R, M T I. तो क्या होगा right answer? Option C right होगा, एम ए आर का। ऑप्शन सी राइट होगा, एम ए आर का प्रयोग किया जाएगा। अगला question, question number seventy two, निम्नलिखित संदर्भ स्रोतों में से एक खास जगह की जानकारी के बारे में पता करने के लिए किस तरह का इस्तेमाल करना चाहिए? निम्न संदर्भ स्रोतों में से एक खास जगह की जानकारी के बारे में पता करने के लिए किसका इस्तेमाल करना चाहिए? निर्देशिका का, गजेटियर, विश्वकोश या शब्दकोश? तो किसका? ऑप्शन बी राइट होगा, गजेटियर का। किसका? गजेटियर का। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित संदर्भ स्रोतों में से जयपुर के ऐतिहासिक स्मारकों की जानकारी के बारे में पता करने के लिए किसका इस्तेमाल करे, करना चाहिए? एटलस, गजेटियर, गाइड बुक या ग्लोब? तो किसका? गाइड बुक का। ऑप्शन थ्री राइट होगा, गाइड बुक का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन, बुक्स इन प्रिंट प्रकाशन की आवृत्ति क्या है? मासिक, साप्ताहिक, वार्षिक या त्रैमासिक? तो क्या है? ऑप्शन सी राइट होगा, वार्षिक। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन से द्वितीयक स्रोत नहीं है? विश्वकोश, शोध प्रबंध, संग्रह या पाठ्य पुस्तक? तो कौन से नहीं है? ऑप्शन बी राइट होगा, शोध प्रबंध है वो द्वितीयक स्रोत नहीं है, ये प्राथमिक स्रोत है। अगला question, question number seventy six, क्या संदर्भ सेवा के दो प्रकार होते हैं? छायांकित अनुकृतिकरण एवं अनुवाद सेवा, अनुक्रमणिका एवं सार सेवा, प्रस्तुत संदर्भ सेवा एवं व्यापक संदर्भ सेवा या सामयिक अभिज्ञता सेवा एवं चयनित सूचना प्रसारण सेवा। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा। संदर्भ सेवा के दो प्रकार है, वो है प्रस्तुत संदर्भ सेवा एवं व्यापक संदर्भ सेवा। प्रस्तुत संदर्भ सेवा में जानकारी तत्काल प्रदान की जाती है, जबकि व्यापक क्षेत्र संदर्भ सेवा में जानकारी प्रदान करने में टाइम लगता है। अगला क्वेश्चन, यदि कोई नर्सिंग महाविद्यालय का पता पूछता है तो निम्न में से किस संदर्भ सेवा के अंतर्गत आएगी? प्रस्तुत संदर्भ सेवा, व्यापक संदर्भ सेवा, सामयिक अभिज्ञता सेवा या चयनित सूचना प्रसारण सेवा। तो किसके अंतर्गत आएगी? नर्सिंग महाविद्यालय का पता पूछेगा तो तत्काल संदर्भ सेवा। किसके? तत्काल प्रस्तुत संदर्भ सेवा या तत्काल संदर्भ सेवा के अंतर्गत आएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी फ़ाइल को कंप्यूटर से स्थायी रूप से हटाने के लिए कौन से विकल्प दबाना होगा? Shift plus delete, control plus delete, alt plus delete या शिफ्ट प्लस कंट्रोल। तो किसका? Option A shift plus delete का उपयोग किया जाएगा किसी फ़ाइल को कंप्यूटर से स्थायी रूप से हमेशा के लिए हटाने के लिए शिफ्ट प्लस डिलीट की का। अगला क्वेश्चन, हाल ही में नष्ट की गई या डिलीट की गई फाइलें हैं वो कहाँ संग्रहित की जाती हैं? तो ये रिसाइकल बिन में। कहाँ संग्रहित होगी? ये रिसाइकल बिन में संग्रहित की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, बग क्या है? बग क्या है? तो बग कंप्यूटर प्रोग्राम में त्रुटि है। ऑप्शन सी राइट होगा। कंप्यूटर प्रोग्राम में जो त्रुटि है वो बग कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? फोर्ट्रॉन, बेसिक, कोबोल या आस्की। तो आस्की को भाषा नहीं है, ये एक प्रकार का कोड है। अगला question, C D S I S I S में सी डी अक्षरों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? कंप्यूटरीकृत प्रलेखन, संघन डिस्क, पुष्टि डिस्क, कॉम्पैक्ट डिस्क। तो ऑप्शन ए राइट होगा। सी डी का जो अर्थ है कंप्यूटराइज्ड डॉक्यूमेंटेशन यानी कि कंप्यूटरीकृत प्रलेखन। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा नेटवर्क प्रोटोकॉल नहीं है? H T T P, S M T P, T C P I P या जेड उनचालीस पॉइंट पचास। तो राइट आंसर क्या होगा? जेड उनचालीस पॉइंट पचास है, वो एक प्रकार का प्रोटोकॉल नहीं है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा वेब 2.0 का उपकरण नहीं है? Facebook, blog, R S S feed, U G C Infonet. तो कौन सा नहीं होगा? यू जी सी इन्फोनेट है वो वेब 2.0 का उपकरण नहीं है। ऑप्शन फोर राइट होगा। अगला क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक लाइब्रेरी है एक पत्रिका, एक जर्नल, एक विश्वकोश या एक शब्दकोश। तो क्या है? एक जर्नल है। एक इलेक्ट्रॉनिक लाइब्रेरी एक प्रकार की जर्नल है। अगला क्वेश्चन है, मार्ग के अंतर्गत शब्दों या अभिलेखों के संग्रह को निम्न में से क्या कहते हैं? सिस्टम, नेटवर्क, वेबसाइट या डेटाबेस। तो क्या कहलाएगा? डेटाबेस। क्या कहलाएगा? Option D, database.
अगला क्वेश्चन, नया फॉन्ट स्थापित करने के लिए प्रयोग किया जाएगा। तो नया फॉन्ट है वो स्थापित करने के लिए सबसे पहले स्टार्ट, फिर सेटिंग, कंट्रोल पैनल और फॉन्ट का चयन करेंगे। ऑप्शन ए राइट होगा। सबसे पहले कहाँ? स्टार्ट, उसके बाद सेटिंग, कंट्रोल पैनल और फॉन्ट। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस सर्च इंजन का प्रयोग विशेष रूप से वैज्ञानिक जानकारियों से संबंधित है? गूगल, याहू, साइरस या अल्टाविस्टा। तो किसका? साइरस का प्रयोग वैज्ञानिक जानकारियों के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, उच्च स्तर की भाषा है, हाई लेवल लैंग्वेज कौन सी है? डिस्क स्थान निर्भर, ओएस निर्भर, मशीन स्वतंत्र या मशीन निर्भर। तो कौन सी होगी? ऑप्शन सी राइट होगा, मशीन स्वतंत्र। उस स्तर की भाषा है वो मशीन स्वतंत्र भाषा है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ई पत्रिकाओं के बारे में सच नहीं है? वे डिजिटल माध्यम से वितरित की जाती है, इनका भी संपादक और संपादकीय बोर्ड होता है, यह पूर्णतया निःशुल्क होती है, इनका भी क्रमिक अंतराल से प्रकाशन होता है। तो राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन थ्री, ये पूर्णतया निःशुल्क होती हैं। ये ई पत्रिकाओं के बारे में जो कथन है वो सत्य नहीं है, ये गलत है, ये पूर्णतया निःशुल्क है वो नहीं होती। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है? डीस्पेस, ग्रीनस्टोन, विंडो या लाइनक्स। तो कौन सा नहीं है? ऑप्शन सी विंडो है वो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है। इसके अलावा डीस्पेस, ग्रीन स्टोर और जो लाइनक्स लाइनक्स है वो सभी ओपन सोर्स प्रकार के सॉफ्टवेयर हैं। अगला क्वेश्चन, ई प्रिंट क्या है? ई प्रिंट है वो क्या है? एक सूची, एक पत्रिका, एक रिपोजिटरी या एक हार्डवेयर। तो क्या है? एक प्रकार की एक रिपोजिटरी है। ऑप्शन थ्री राइट होगा। अगला क्वेश्चन, ई शोध सिंधु, ई शोध सिंधु क्या है? ई शोध सिंधु है वो क्या है? तो आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार है, उच्च शिक्षा इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों के लिए कंसोर्टियम, प्राथमिक शिक्षा संसाधनों के लिए कंसोर्टियम, माध्यमिक शिक्षा इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों के लिए कंसोर्टियम या प्रारंभिक शिक्षा इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों के लिए कंसोर्टियम। तो ई शोध सिंधु है वो ऑप्शन ए राइट होगा, उच्च शिक्षा इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों के लिए एक प्रकार का कंसोर्टियम है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी सेवा सूचना और पुस्तकालय नेटवर्क इन्फ्लिबनेट से संबंधित नहीं है? शोध गंगा, शोध गंगोत्री, शोध यमुनोत्री या ई शोध सिंधु। तो कौन सा नहीं है? ऑप्शन सी शोध यमुनोत्री है वो इन्फ्लिबनेट से संबंधित नहीं है। इसके अलावा शोध गंगा, शोध गंगोत्री और ई शोध सिंधु ये सभी जो इन्फ्लिबनेट के कार्यक्रम हैं। अगला क्वेश्चन, शोध गंगोत्री के एक राष्ट्रीय स्तर की रिपोजिटरी है। ई समाचार पत्र, ई थीसिस, ई सिनोप्सिस या ई जर्नल। तो राइट आंसर क्या होगा? ई सिनोप्सिस, ऑप्शन थ्री या ऑप्शन सी राइट होगा। शोध गंगोत्री एक राष्ट्रीय स्तर की ई सिनोप्स सिनोप्सिस प्रकार की रिपोजिटरी है। अगला क्वेश्चन, समाकलित परिपथ यानी कि इंटीग्रेटेड चिप आईसी का प्रयोग कंप्यूटर की किस पीढ़ी में किया जाने लगा? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ में? तो किस पीढ़ी में? ऑप्शन सी राइट होगा, तृतीय में। तीसरी पीढ़ी में आईसी का प्रयोग किया जाने लगा था। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में इस्तेमाल की जाने वाली तीन प्रकार की बुनियादी भाषाएँ कौन सी है? ज़ीरो, लो या high, COBOL basic and Prolog, Fortran, PL एवं स्नोबॉल या मशीन असेंबली और हाई लेवल। कौन सी लैंग्वेज है? तो ऑप्शन डी राइट होगा। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में जो भाषाएँ प्रयोग की जाती हैं वो है मशीनी असेंबली और हाई लेवल लैंग्वेज। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से Kindle e book reading device किस कंपनी का उत्पाद है? अमेजोन, सोनी, इन्फीबीम या एप्पल। तो किसका ये? अमेजोन का है। ऑप्शन ए राइट होगा, अमेजोन। अगला क्वेश्चन, कौन सा प्रारूप ई बुक रीडर द्वारा प्रयुक्त नहीं किया जाता है? B R F, EPUB, P D F या आर टी एफ? कौन सा? तो ऑप्शन ए राइट होगा, B R F. B R F प्रकार का जो प्रारूप है वो ई बुक रीडर द्वारा प्रयुक्त नहीं किया जाता। अगला क्वेश्चन है, इनमें से एक M S DOS boot disk की एक आवश्यक फाइल है। कौन सी एक इनमें से M S DOS boot disk की एक आवश्यक फाइल है? Tree dot com, start dot com, command dot com या वेयर डॉट कॉम। तो कौन सी होगी? Option C command dot com है वो M S DOS boot disk की एक आवश्यक फाइल है। ऑप्शन सी राइट होगा।
अगला क्वेश्चन है, प्रबंध कोश नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो ये है राजशेखर, ऑप्शन ए राइट होगा। प्रबंध कोश के लेखक कौन है? तो राजशेखर। अगला क्वेश्चन, बागोर एवं तिलवाड़ा नामक स्थान मुख्यतः निम्न में से संबंधित थे, तो किससे थे? तो मध्य पाषाण काल से, ऑप्शन ए राइट होगा। किससे संबंधित थे? मध्य पाषाण काल से। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से आमेर के किस शासक ने सर्वप्रथम मुगलों के साथ संधि की थी? तो राजा भारमल ने सर्वप्रथम मुगलों के साथ संधि की थी, जो आमेर के शासक थे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104, मेवाड़ एवं मारवाड़ की संयुक्त सेनाएँ मुगलों के द्वारा कहाँ पराजित की गई थी? तो ये दम्बारी 1680 में, ऑप्शन थ्री राइट होगा। मेवाड़ एवं मारवाड़ की जो संयुक्त सेनाएँ थी वो मुगलों द्वारा देबारी 1680 में पराजित की गई थी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने अपने आप को हिंदुस्तान का बादशाह नाडोल में जन जनवरी 1981 में घोषित किया गया था? तो किसने? शाहजादा अकबर ने, ऑप्शन डी राइट होगा। सादा शहजादा अकबर ने अपने आप को हिंदुस्तान का बादशाह नाडोल में जनवरी 1981 में घोषित किया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा एक सही मेल नहीं है? कौन सा एक है वो इनमें से सही मेल है वो नहीं है? तो इसका राव राणा कुंभा गुहिल सही है, राव मालदेव राठौड़ सही है, राणा सांगा गुहिल सही है, राव चंद्रसेन भाटी ये गलत है, इसमें ये नहीं होगा, ऑप्शन फोर है वो इसमें मेल नहीं खाता। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 107। यहाँ पर कुछ युद्धों की सूची दी गई है जो मध्यकालीन भारत में लड़े गए थे। देवराई, धर्मत, सामूगढ़, समेल। तो उनको काला समय के अनुसार व्यवस्थित करना है। तो सबसे पहले जो युद्ध लड़ा गया था वो था सामेल का युद्ध, उसके बाद धर्मत का, और उसके बाद राव मालदेव यानी कि सामूगढ़, और उसके बाद देवराई का युद्ध लड़ा गया था। तो चार दो तीन एक, ऑप्शन थ्री राइट होगा।
अगला क्वेश्चन है, ढोला मारूरी बात किसके द्वारा लिखी गई थी? कौन सा है? ढोला मारूरी बात किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ऑप्शन बी राइट होगा, खुशाल चंद्र द्वारा। किसके द्वारा? खुशाल चंद्र द्वारा। अगला क्वेश्चन, सन ग्यारह सौ सतहत्तर में सामंत सीमा के द्वारा किसके हाथों पराजित होने के बाद डूंगरपुर राज्य की स्थापना की गई थी? तो विजयपाल के हाथों में। सन ग्यारह सौ सतहत्तर में सामंत सिन्हा के द्वारा विजयपाल के हाथों पराजित होने के बाद डूंगरपुर राज्य की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन, गणगौर का त्यौहार किस महीने में मनाया जाता है? गणगौर का त्यौहार तो ये चैत्र महीने में मनाया जाता है। किसमें? चैत्र होगा, चैत्र महीने में, जो इसमें ऑप्शन में ही नहीं दिया गया है। चैत्र माह में गणगौर का त्यौहार है वो मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कवि सूर्यमल मिश्रण ने अपनी पुस्तक वीर सतसई किस भाषा में लिखी थी? तो वीर सतसई है वो किस भाषा में लिखी थी? तो डिंगल में, ऑप्शन ए राइट होगा, डिंगल में। अगला क्वेश्चन है, अतारकीन का दरवाजा कहाँ पर स्थित है? अतारकीन का दरवाजा नागौर में, कहाँ पर है? नागौर में। अगला क्वेश्चन, किलों के निम्नलिखित जोड़ों में से किसे तारागढ़ किलों के नाम से जाना जाता है? तो बूंदी और अजय मेरू दुर्ग को। किसे? ऑप्शन ए राइट होगा, बूंदी और अजय मेरू दुर्ग के किलों को तारागढ़ किलों के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, काजी हमीदुद्दीन सुहरावर्दी को किस स्थल स्थान पर सर्वप्रथम काजी बनाया गया था? तो ये नागौर में, ऑप्शन ए राइट होगा, नागौर में बनाया गया था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन हवा महल के बारे में सत्य है? कौन सा कथन सत्य है इनमें से? तो पहला कथन है वो सत्य है, उसका निर्माण प्रताप सिंह द्वारा सत्रह सौ बानवे में किया गया था, उसके पांच मंजिलें हैं। अगला क्वेश्चन है, चौरासी खंभों की छतरी के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? इस छतरी का निर्माण राव विष्णु सिंह के काल में राव देवा द्वारा कराया गया था, यही गलत है इसमें। इस छतरी का निर्माण राव अनिरुद्ध सिंह के काल में राव देवा द्वारा कराया गया था, ये सही होगा। यह छतरी बूंदी के पास देवपुरा में स्थित है, ये भी सही है, बूंदों के पास। और उसका निर्माण सोलह सौ तिरासी से सोलह सौ पचानवे मध्य कराया, ये सही है। इसमें ऑप्शन ए है वो गलत होगा, गलत है, इसलिए राइट आंसर क्या होगा? Option one.
अगला क्वेश्चन, विनायका हथियागोड़ एवं कोलगी कोलवी की प्रसिद्ध बुद्ध गुफाएँ किस जिले के अंतर्गत स्थित है जो कि प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है? विनायका हथियागोड़ एवं कोलवी की जो प्रसिद्ध गुफाएँ हैं वो किस जिले में स्थित है जो कि एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है? किस जिले में है? तो ये झालावाड़ में है। किसमें है? झालावाड़ में। ऑप्शन टू राइट होगा, झालावाड़ में। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध स्मारक सुनहरी कोठी, सुनहरी कोठी है वो कहाँ पर स्थित है? तो टोंक में। ऑप्शन थ्री राइट होगा, सुनहरी कोठी टोंक में स्थित है। अगला क्वेश्चन, झाला जालिम सिंह के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? वह कोटा राज्य का शासक था, ये गलत है, ये राइट होगा, ये गलत है तो ये राइट होगा। कौन सा कथन सही नहीं पूछा गया है तो ऑप्शन ए ही राइट होगा, वह कोटा राज्य का शासक नहीं था। अगला क्वेश्चन, 1817 ईस्वी में किन राज्यों के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की गई थी? तो ऑप्शन बी किशनगढ़ करौली एवं कोटा द्वारा की गई थी। ऑप्शन बी राइट होगा। 1817 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ जो संधि किशनगढ़ करौली एवं कोटा ने की थी। किसने? किशनगढ़ करौली एवं कोटा ने। अगला क्वेश्चन, कुशाल सिंह की पराजय के बाद ब्रिटिश सेना ने आउवा पर कब्जा कब किया था? तो ये 24 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को किया था। ऑप्शन ए राइट होगा। कब किया था? 24 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध भगत आंदोलन का नेतृत्व किया गया था। तो ये गोविंदगिरी, गोपालिया और पूंजा धीरजी ने। ऑप्शन ए राइट होगा। गोविंदगिरी, गोपालिया एवं पूंजा धीरजी द्वारा प्रसिद्ध भगत आंदोलन का नेतृत्व किया गया। अगला क्वेश्चन, किसान पंचायत जिसकी स्थापना 1916-17 में की गई थी, इस संगठन का संबंध किससे था? किससे था? तो बिजोलिया से था। किससे? ऑप्शन फोर राइट होगा, इसका संबंध है वो बिजोलिया से था। अगला क्वेश्चन, जयपुर प्रजामंडल की स्थापना खालिस्तान में, खालिस्तान के द्वारा की गई। तो जयपुर प्रजामंडल की स्थापना है वो किसके द्वारा है, किस की गई? तो ये कौन सा होगा राइट आंसर? किन के द्वारा की गई थी ये? तो जयपुर प्रजामंडल की जो स्थापना है वो जमनालाल बजाज एवं कपूर चंद पाटनी द्वारा की गई थी। ऑप्शन डी राइट होगा 1931 में। किसके द्वारा? जमनालाल बजाज एवं कपूर चंद पाटनी द्वारा। अगला क्वेश्चन, विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय किसने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ? किसने कहा था? तो ऑप्शन द बांसवाड़ा के महारावल महारावल चंद्रवीर सिंह ने कहा था। विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर चंद्रवीर सिंह ने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर है वो कर रहा हूँ। अगला क्वेश्चन, राजस्थान राज्य की स्थिति एवं विस्तार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? राज्य का उत्तर दक्षिण एवं पूर्व पश्चिम विस्तार विस्तार आठ सौ उनहत्तर एवं आठ सौ छब्बीस किलोमीटर है, तो ये कथन ही गलत है। आठ सौ छब्बीस एवं आठ सौ उनहत्तर होगा। उत्तर दक्षिण में 826 एवं पूर्व पश्चिम में आठ सौ उनहत्तर होगा ये, तो ऑप्शन ए राइट होगा, ये कथन है वो गलत है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के धरातलीय स्वरूपों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? कौन सा गलत कथन है? पश्चिमी बालुका मैदान टेथिस सागर के अवशेष है, तो ये सही कथन है। इसके बाद है दक्षिणी पूर्वी पठार गोंडवाना लैंड का विस्तारित भाग है, ये भी सही है। अरावली एक वलित श्रेणी है, ये भी सही है। उत्तर पूर्वी मैदान सिंधु नदी द्वारा निर्मित भाग है, ये गलत होगा। ऑप्शन फोर राइट होगा इसका आंसर, ये गलत है, बाकी इसके सही थे। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में अफीम का उत्पादन निम्नलिखित में से किस जिलों में होता है? अफीम का उत्पादन तो झालावाड़, कोटा एवं चित्तौड़गढ़ में, ऑप्शन सी राइट होगा, झालावाड़, कोटा एवं चित्तौड़गढ़। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो थार मरुस्थल में ग्रेनाइट और बलुआ पत्थर शैलों से बलुई मिट्टी का निर्माण किया जाता है, ये सही है। दक्षिणी भाग में ग्रेनाइट, नीस एवं क्वार्ट्ज शैलों से लाल मिट, लोमी मिट्टी का निर्माण हुआ, ये भी सही है। और दक्षिणी पूर्वी भाग में बेसाल्ट लावा के क्षरण से काली मिट्टी का निर्माण हुआ, ये भी सही है। दक्षिणी भाग में फास्फेटिक शैलों के क्षरण से मिश्रित लाल मिट्टी का निर्माण हुआ, ये गलत है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन, अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से राजस्थान की नदी प्रणालियों का सही अवरोही क्रम, तो ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी सही होगा।
बनास, लूणी, ये बनास होगा यहाँ पर, ये गलत ऑप्शन है इसमें। सबसे पहले आएगा बनास, कौन सा आएगा इसमें? सबसे पहले बनास, उसके बाद लूणी, उसके बाद चंबल एवं उसके बाद होगा माही। ये राइट आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत भाग है वो थार मरुस्थल के अंतर्गत आता है? तो कितना प्रतिशत? ऑप्शन बी इकसठ परसेंट भाग है वो थार मरुस्थल के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, सांभर झील में निम्नलिखित में से किस नदी द्वारा प्रतिवर्ष सर्वाधिक लवण की मात्रा लाकर जमा की जाती है? तो मेढा नदी द्वारा। किसके द्वारा? मेढा नदी द्वारा। ऑप्शन थ्री राइट होगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्र पर निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो सर्वाधिक क्षेत्र पर एरिडीसोल्स एवं एंटीसोल्स, ऑप्शन बी राइट होगा। अगला क्वेश्चन, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखाएँ राजस्थान के निम्नलिखित में से क्रमशः किन जिलों से होकर गुजरती है? तो ये साढ़े तेईस डिग्री बांसवाड़ा से और सत्तर डिग्री जैसलमेर से, तो बांसवाड़ा एवं जैसलमेर से। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के वे जिले जिनकी राजनीतिक सीमा भारत के किसी अंतर्राज्यीय या अंतर्राष्ट्रीय सीमा से नहीं लगती है, तो वे जिले कौन कौन से हैं? तो वे हैं ऑप्शन सी राइट होगा, बूंदी, दौसा, राजसमंद और पाली और जोधपुर। अगला क्वेश्चन, कथन दिए गए इसमें। कथन ये है, अरावली के पूर्वी ढालों पर पश्चिमी ढालों की अपेक्षा वनस्पति अधिक सघन तथा ऊंचाई तक विद्यमान है। कारण दिया गया है, अरावली के पूर्वी ढाल अधिक मानसूनी वर्षा प्राप्त करते हैं तथा पश्चिमी ढालों की अपेक्षा तीक्ष्ण ढाल युक्त है। तो इनमें से राइट कूट कौन सा होगा? तो इनमें ए और आर दोनों सही है, कथन और कारण है वो दोनों सही है और आर है वो ए की पूर्ण व्याख्या करता है, ऑप्शन टू राइट होगा। अगला क्वेश्चन, रामसर सम्मेलन ईरान द्वारा चिन्हित राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वन्य जीव आर्द्रभूमि पारिस्थितिक स्थलों के नाम बताइए। तो कौन कौन से थे? ये था सांभर झील, केवलादेव घना अभ्यारण्य। ऑप्शन थ्री राइट होगा, सांभर झील और केवलादेव घना। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड कौन सा है? तो ये है शुष्क पश्चिमी मैदानी खंड। कौन सा होगा? शुष्क पश्चिमी मैदानी खंड, ऑप्शन टू राइट होगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की जलवायु दशाओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन ए सत्य होगा इसमें। राजस्थान की जलवायु दशाएँ तापमान और वर्षा की चरम सीमाओं से युक्त है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इंदिरा लिफ्ट नहर परियोजना सवाई माधोपुर में है, ये सही है। जाखम परियोजना प्रतापगढ़ में है, ये भी सही है। भीमसागर परियोजना है वो बारह में नहीं है, ये राइट आंसर होगा। सावन भादो ये भी कोटा में है, तो ऑप्शन सी है वो राइट होगा। भीमसागर परियोजना बारह में नहीं है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में शुष्क सागवान के वृक्षारोपण हेतु सर्वाधिक उपयुक्त जिले कौन से है? शुष्क सागवान के रोपण हेतु तो ये है डूंगरपुर, बांसवाड़ा एवं उदयपुर, ऑप्शन टू राइट होगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में निम्नलिखित में से किस प्रकार की वनस्पति नहीं पाई जाती है? तो उष्णकटिबंधीय सदाहरित। कौन सी नहीं पाई जाती राजस्थान में वनस्पति? उष्णकटिबंधीय सदाहरित वनस्पति है वो राजस्थान में नहीं पाई जाती। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में लिग्नाइट कोयला उत्पादन के प्रमुख क्षेत्र स्थित है, कौन कौन से है? तो बरसी संग बरसी बरसिंगसर, कपूरडी और मेड़ता, ऑप्शन थ्री राइट होगा। बरसिंगसर, कपूरडी और मेड़ता राजस्थान में लिग्नाइट कोयला उत्पादन के प्रमुख क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में प्रथम योजना काल से अब तक कृषि फलों के क्षेत्रफल में घटित निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन असत्य है? खाद्यान्नों के अंतर्गत क्षेत्रफल लगभग चौदह प्रतिशत बढ़ गया, यही असत्य है कथन है, ऑप्शन ए राइट होगा। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2007 की पशु गणना के अनुसार राजस्थान में पशुओं की संख्या कितनी है? तो 2007 की पशु जनगणना के अनुसार पाँच सौ छियासठ लाख पशुओं की संख्या है, कितनी? पाँच सौ छियासठ लाख, ऑप्शन डी राइट होगा। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में राजस्थान में जल की कौन सी समस्या विकराल रूप धारण करती जा रही है? तो ऑप्शन ए राइट होगा, अंध एवं धूसर क्षेत्रों की बढ़ती हुई संख्या। अगला क्वेश्चन, सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कीजिए। जयनारायण व्यास, तो जयनारायण व्यास कहाँ की है? जयनारायण व्यास होगी जोधपुर और जैसलमेर की। उसके बाद है चौधरी कुंभाराम, तो हनुमानगढ़ और चूरू की। इसके बाद पन्नालाल बारूपाल, ये बीकानेर बीकानेर और नागौर जिले में। इसके बाद है डॉक्टर करणी सिंह, तो ये जोधपुर और बीकानेर में। तो इसका राइट जो कूट होगा वो होगा सी डी ए बी। कौन सा होगा? C D A B C three right होगा। ऑप्शन सी है वो राइट होगा। इसके जो राइट कूट है वो हो गए सी डी ए बी। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का वह राष्ट्रीय राजमार्ग जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना और पूर्व पश्चिम कॉरिडोर दोनों का हिस्सा है, कौन सा है ये? तो ये है राष्ट्रीय राजमार्ग छिहत्तर, ऑप्शन टू राइट होगा, राष्ट्रीय राजमार्ग छिहत्तर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के तेरह नदी बेसिनों में कुल स्थायी जल की संभाव्यता कितनी है? कितनी है? ऑप्शन सी राइट होगा, पंद्रह पॉइंट छियासी मिलियन एकड़ फुट। अगला और अंतिम क्वेश्चन, सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। तो सबसे पहले एक में खनिज दिए गए हैं और इधर इनके खनन क्षेत्र हैं। तो सीसा जस्ता, तो रामपुरा आगुचा इसका खनन क्षेत्र होगा। आगे है तांबा, तांबा चांदमारी। उसके बाद बेरिलियम बांदेर सिंदरी, बेरिलियम बांदेर सिंदरी और लोहे अयस्क मोरिजा, कौन सा होगा? मोरिजा। ऑप्शन ए राइट होगा, ए सी बी डी, ये राइट कूट होगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।